प्रिये विद्यारतियों इस वीडियो में हम क्लास नाइन्त विज्ञान के जो इंपोर्टेर्स नुमेरिकल्स है उन सबी का हम यहाँ पर सोलिशन करेंगे तो देखिए सबसे वेला मारा यह नुमेरिकल्स है कि एक बस की गती पांस सेकंड में 80 किलोमेटर पर हाउस से गटकर 60 किलोमेटर पर हाउस हो जाती है तो बस का तोरण ग्याद कीजिए देखिए यहाँ पर क्या कर रखा है जो वेग में जो है यहाँ पर देखिए वेग में क्या कर रखा है यहाँ पर इसने कमी कर रखी है यानि कि वेग में परिवरतन हो रहा है तो इसने पूचा है बस का त करेंगे तो देखिए उसको केसे आगई करेंगे सबसे पहले देखिए क्या देखिए और है 80 kmP खर किलोमिटर को पेले हम मीटर १ा सेकड़ के क्या हैं क्या क्या में आई गां मिटर फर्सि Testament स्क्वार में आ रहे गा तो यहां से देखिए हम असी में क्या करेंगे किलो मीटर है तो किलो मीटर को मीटर में कैसे बदलेंगे देखिए इसको कर देंगे हम असी हजार क्या कर देंगे और बटे में देखिए यह जो हावर्स है इसको देखिए सेकंड में कैसे बदलेंगे 60 into 60 किलियर देखिए हावर्स का मिनिट बदला 60 और 60 को मिनिट में बदलेंगे तो सेकंड से हम इसको गुना कर देंगे 60 से तो 60 into 60 इस तरह से देखिए इसके बाद देखिए 2-0 से 2-0 कट जाएगा और नीचे 6 को 6 से गुना करेंगे तो 36 आएगा यानि कि 800 बटे में 34 मीटर पर सेकंड किलियर इसी तरह से अंतिम बेग को चेंज कर लेंगे तो यह भी किया जाएगा 600 बटे 36 मीटर पर सेकंड अब देखिए लिया गया समय केतना है 5 सेकंड है तो देखिए तोरन कैसे गयाद करते हैं अंतिम वेग माइनस प्रारांबिक वेग बटे में लिया गया समय तो यहां सी देखिए यह हमारा अंतिम वेग है यह प्रा HIV बटे में हैं यह यहां सी देखिए जब ओपरवाली संग्या को सोल करें तो कितना आएगा माइनस 200 व्यक्षिंद दोनों का तो 36ा cm 36 आईगा और 36 का 36 वाग एक बार तो 600 और इदर किया आजयगा माइनस 800 तो देखिए बड़ी संग्या किसकी यह माइनस की है तो यहां से यह माइनस का 200 आजाएगा और बटे में हैं 5 तो 5 इस 36 से क्या होगा गुणा होगा तो इसके बाद देखी ये कट जाएगा तो यहां से देखी उपर तो बचेगा 10 और बटे में आएगा 9 इसको हम क्या लिख सकते हैं माइनस एक से ही एक बटे नो मीटर पर सेकंड स्क्वार अता बस को तोरण क्या होगा माइनस एक से ही एक बटे नो मीटर पर सेकंड स्क्वार इस तरह पस्चा तो उसका वेग क्या होगा तो देखिए यहां पर प्रारमिक वेग क्या होगा जीरो होगा तो यह हो जाएगा यू बराबर जीरो मीटर पर सेकंड और अंतिम वेग क्या होगा इसको भी मानेंगे और लिया गया समय t कितना है 3 second है और तोरण कितना है 2 meter per second इसको रही है उसने दे रखा है तो गती के पहला समीकर हम यहाँ पर लगाएंगे क्योंकि उसने क्या पूचा है वेग पूचा है तो वेग क्या होगा वी बराबर यू प्लस 80 तो यहाँ से देखिए हम मान रखेंगे मान रखने पर देखिए यू का मान जीरो एक का मान दो टी का मान तीन तो वी बराबर क्या जाएगा 6 meter per second यानि की गती प्रारम करने के 3 second के परशाद उसका वेग कितना होगा 6 meter per second होगा इसके बाद देखिए अगला क्यूसन है एक वस्तू 16 meter की दूरी 4 second में तेय करती है तता पुना 16 meter की दूरी 2 second में तेय करती है तो वस्तू की ओसर चाल क्या होगी यहाँ पर देखिए जो है दूरी तो सेम रख रखी है और समय क्या कर रखा इसने चेंज कर रखा है तो average जो इसकी चाल है वो इसने पूछी है तो यहाँ से देखिए वो केसर निकालेंगे सबसे पहले हम यहाँ पर कुल दूरी निकालेंगे तो वस्तू के दौरा तय की गई कुल दूरी क्या होगी 16 meter प्लस 16 meter बराबर 32 meter और कुल लिया गया समय क्या होगा 6 second तो ओसर चाल क्या होती ह यानि की इसलिए वस्तू के उसर चाल के होगी 5.3 meter पर सेगंड इसके बाद एक एक और क्यूसन है एक पांच के जी द्रेवान वाली वस्तू पर दो सेगंड के लिए एक नियत बल जो है कारिरत होता है यह वस्तू के वेक को 3 meter पर 30 सेगंड से बढ़ागर 7 meter पर 30 सेगंड कर है तो यहां से किसको कैसे करेंगे यहां से देजिए हमें घाते यानि कि हमें किया दे रका सुने U यानि की प्रारंबिक वेक 3 मीटर पर सेकंड और V यानि की अंतिम वेक 7 मीटर पर सेकंड और T दे रखा 2 सेकंड और M यानि दरिवाने 5 केजी तो समीकरन एफ सदे की A पराबर क्या होगा यहांपर M V माइनस U बटे में T मान रखने पर देखिए A में 5 केजी और V है 7 और U है 3 और बटे में T यानि की 2 सेकंड जब इसको सोल करेंगे तो कितना जाएगा हमारा 10 न्यूटन यहांपर जो है फोर्स जाएगा अब अगर इसको 5 सेकंड यानि की T बराबर 5 सेकंड तक बल लगाया जाता है तो समीकरन को पुना लिखकर देखिए क्या मिलेगा यहां से यह देखिए V बराबर U प्लस एप्टे अपो नेम इनके मान रखने पर सोल करेंगे तो V बराबर कितना जाएगा 13 मीटर पर सेकंड इसके बाद नेक्स निमरीकल है कि एक बस्तू का दर्यमान 10 किलोग्राम है तो प्रत्वी पर इसका बार कितना होगा देखिए इंपोटेंट है इसको आप जरूर करके जाएं तो यहां पर देखिए इसने पूछा है कि एक बस्तू का दर्यमान 10 किलोग्राम है तो प्रत्व पर इसका बाहर कितना होगा तो देखिए दुरुमान है M बराबर 10 kg और गुरुत्य तोरण जी बराबर देखिए यह होता है 9.8 मेंटर पर सेकंड इसको यह फिक्स है तो गुरुत्य तोरण का मान इसको आप याद कर लेना इसके बाद देखिए W बराबर इसने पूछा बाह तो W बराबर होता M इन्टू G तो M है 10 और G है 9.8 तो यहाँ पर W बराबर कितना जाएगा 98.9 नूटन यानि कि उस बस्तू का प्रतिवर बाहर कितना है 98.9 नूटन है इसके बाद देखिए एक और क्यूशन है कि एक बस्तू का बाहर प्रत्वी की सता पर मापने पर 10 होता है वो एक बटाभ चेंटू प्रत्वी पर इसका बार यानि कि जो प्रत्वी पर बाहर होगा उसका एक बटाभ चेजो है चंद्रमा पर होता है तो वह केसेज़ निकालेंगा देखिए अर्थात डबलू एम बराबर डबू य बटे में छे तो डबलू要 कितना देरुक है अगला क्यूसन है अगला क्यूसन है कि 19.6 मीटर उची एक मिनार की चोटी से एक फत्तर जो है छोड़ा जाता है तो प्रत्वी पर पहुचने से पहले अंतिम वेग जो इसका ग्यात कीजिए तो देखिए यहां पर इसका प्रारंबिक वेग तो कुछ ही नहीं यानि कि 0 है देखिए फत्तर का आरंबिक वेग यानि कि प्रारंबिक वेग यू बराबर 0 है उचा ही दे रखिए 19.6 मीटर और तोरण 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वार ये कौन सा है गुरूत्वी तोरण है यानि कि जी का महाने तो माना प्रत्वी पहुचने से पहले अंतिम वेग कितना था वी मीटर पर 30 सेकंड था तब गती के तीसरे समीकन से क्या आएगा देखिए कौन को चीजे देरकी ये लगेंगी पी स्कॉर बराबर यू स्कॉर प्लस टू ए एच तो वी स्कॉर बराबर यू जीरो है और टू एक इतना है 9.8 एच कितना 19.6 तो यहां पर देखिए तो उपर वर्गमूल है क्योंकि इसका इसको रटेगा तो इधर वर्गमूल आएगा तो दोनों एक जैसी संग्या तो इसका वर्गमूल यही हो जाएगा यानि कि 19.6 मीटर पर सेकंड यानि कि प्रत्वी पर पहुँचने से पहले फत्तर कंतिम बेग होगा 19.6 मीटर पर हैं तो उसके द्वारा बोजे गए कारे का परीकलन कीजिये यहां से देखिये बोज गदर रियुमं दे रखा έम बराबर 15 kg और विस्ताबं दे रखा 1.5 एम तो किया गया कारे क्या होता है डबल बराबर बल इंटू विस्ताबं तो बल के आएगा यहां पर एमजी आएगा into S इस तरह से हम इसको करेंगे तो देखिए M G M कितना है हमारा 15 है G का मान है हमारा 10 और A से हमारा 1.5 तो यहां पर देखिए इसमें करेंगे फिर 225 यह गुणा करेंगे तो पूरा गुणा करेंगे तो यहां जाएगा 225 मीटर पर सेकंड स्क्वायर और मीटर तो यहां से देखिए हम क्या जाएगा 225 न्यूटन मीटर यानि 225 जूल अर्तात कुली द्वारा बोजे पर किया गया कारे 225 जूल है अगला कुशन है हमारा की 15 केजी द्रेवमान की एक बस्तू 4 मीटर पर सेकंड के एक समान वेक से गती सील है तो बस्तू की गती जूर्जा कितनी होगी यहां पर देखिए क्या बोला है कि 15 किलो मीटर द्रेवमान की कोई बस्तू है जो की 4 मीटर पर सेकंड के वेक समान वेक से गती सील है तो उसकी गती जूर्जा में ग्यात करनी है तो देखिए कैसे करेंगे गती जुर्जा यहां से देखे हमें क्या क्या दे रखा है बस्तू का द्रिमान दे रखा एम बराबर 15 केजी और बस्तू का वेक दे रखा है वी बराबर 4 मीडर पर सेगन तो गती के यानि कि जो गती जूर्चा होती वो हमारी होती ए के बराबर एक बटा दो एम बी स्क्वाइर तो एक बटा दो और एम हमारा पंदरा है बी स्क्वाइर यानि कि चार इंटू चार तो देखिए दो से ये चार दो बार कड़ जाएगा और ये 8 आएगा 2 को 4 से गुणा करेंगे तो और 8 को 15 से गुणा करेंगे तो 120 जूल हमारा आंसर आएगा यानि कि वस्तू की गती जूर्चा कितनी है 120 जूल है इसके बाद next question है next numerical है किसी द्वनी तरंग की आवरती 2 किलो हट्स है और उसकी तरंग देरदे 35 सेंटिमेटर है तो यह 1.5 किलो मिटर चलने में कितना समय लेगी तो यहां पर देखी समय पूचा तो केसे निकालेंगे देखी यहां पर उसने देरदेर का दिया हुआ है आवरती न्यू बराबर 2 किलो हट्स तो इसको हम हर्टज में बदलेंगे तो 1000 से गुना करदेंगे तो 2000 हटज यहां पर आजाएगा और तरंग देरदे भी हमारी किसमें होती है मीटर में होती है तो सेंटिमेटर है 35 तो इसमें सो का वाग देंगे तो क्या आएगा 0.35 मीटर ये तरंग देर दे जाएगी तो हम जानते हैं कि तरंग वे क्या होता है तरंग देर दे इंटू आवर्ती यानि कि तरंग देर दे और आवर्ती को हम क्या गड़ देंगे गुणा कर देंगे तो देखिए इन दोनों को हम गुणा करेंगे तो कितना आएगा 700 मीटर पर सेगन तो अब देखिए यहाँ पर तरंग को जो है 1.5 किलो मिटर दूरी तेह करने में लगने वाला समय क्या होगा देखिए समय बराबर होता है दूरी बटे चाल तो दूरी देखिए दूरी बटे चाल होता है तो दूरी देखिए हमारे कितनी है 1.5 किलो मिटर तो देखिए 1.5 किलो मिटर है तो इसको हम पहले मीटर में बदलेंगे तो हमारा मीटर कितना हो जाएगा 1500 है इसको हम एक अजास से गुना कर देंगे और इसके बाद देखिए बटे में जो हमारी वेगता वो कितना है 700 है तो पंदरा सो में जब हम 700 को बाग देंगे तो कितनी बार जाएगा दो दसमलव एक बार जो है जाएगा तो इस तरह से जो है हमारी दोनी 1.5 किलोमेटर दूरी तेह करने में जो है 2.1 जो सेकंड का समय लेगी इसके बाद देखिए तो कमपन निकालने में कैसा निकालने की देखिए σो हर्टज और समय वराबर एक मिनट यानि कि 60 सेकंड То कंपनों की संग्या होगी आ वरती इंटू समय तो आवरती हमारी है 100 और समय हमारा 60 है देखिए समय हमें सेकंड में निकालना है मिनट में दे रखा है तो उसको हम जो है सेकंड में निकालेंगे तो दोनों को गुणा करेंगे तो 6000 कंपन हमारा जो है जो है जरूर आते हैं तो आप इनको जरूर करके जाए इसके बाद एक दिरुफसेंस हमने हैं जो है क्लास नायंद की साइन्स में जो है हमने यहाँ पर important question के सारे वीडियो बना दिये हैं अब केवल हम एमसीव की क्यूसन ओर जो वनवर्ट जो क्यूसन है यानि उनके आंसर है उसको करेंगे तो डियसेंच अगर आपको वीडियो लगाओ तो वीडियो को लाइक एंड सेर्फ जरूर करें और अगर आप चैनल पर नहीं है तो चैनल को भी सब्सक्राब जरूर कर ले झाल झाल झाल